हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। तो साथियों, हम इस वीडियो में बात करेंगे इंजीनियरिंग ड्राइंग के मॉडल पेपर के बारे में। यह जो है साथियों ITI first year वालों के लिए किसी भी ट्रेड से सारे ट्रेड के लिए कॉमन होता है पेपर इंजीनियरिंग ड्राइंग का। और इस बार जो है सिलेबस पूरा चेंज हो गया है, तो नए सिलेबस का ये पैटर्न है, नए पैटर्न का सिलेबस का ये सारे क्वेश्चन है और इसमें जो है पूछे जाएंगे ये सारे टॉपिक है, इस क्वेश्चन पे बात करेंगे। इसके पहले भी मैंने तीन वीडियो बना दी है साथियों, जिसमें दो वीडियो में पहले और दूसरे सेट में टोटल मिला के चालीस क्वेश्चन हल किए थे, तीसरे सेट में पंद्रह क्वेश्चन और चौथे सेट में साथियों पंद्रह से बाद चलेंगे। यहाँ से आप देख पा रहे हैं सोलह क्वेश्चन से चालू है। तो इस पीडीएफ को अगर आपको प्राप्त करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप कर लेंगे, वहाँ से आप हमसे मांग सकते हैं, या नीचे जो है हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रखी है सारे ट्रेड के सभी सब्जेक्ट की वीडियो और पीडीएफ भी मिल जाएगी। तो प्लीज़ चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ये वीडियो जो है इसमें हम चालीस क्वेश्चन तक जो है लास्ट तक चालीस क्वेश्चन जो है पूरा करेंगे। प्लीज़ चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पे साथियों, निम्नलिखित में से कौन एक चतुर्भुज का प्रकार नहीं है। इसमें देख पा रहे हैं आप चारों ऑप्शन दिया है। आयत भी चतुर्भुज जैसा होता है, वर्ग भी होता है, समचतुर्भुज भी होता है, समांतर चतुर्भुज भी होता है और सर्कल। सर्कल जो होता है साथियों, ये गोला जो होता है ये चतुर्भुज के समांतर नहीं होता। तो ऑप्शन आपका राइट डी हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह साथियों, एक वर्ग में समकोण पर कितने कोण होते हैं। एक वर्ग में पूछा है साथियों, एक वर्ग आप देख पा रहे हैं वर्ग कुछ इस प्रकार का होता है, तो कितने समकोण होंगे, एक दो तीन और एक चार, चार समकोण होंगे। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो सारे में साथियों क्वेश्चन के आंसर भी दिए गए हैं, जिससे ये पीडीएफ आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद रहेगी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों, यदि नब्बे अंश से कम कोणों को कहा जाता है, जो भी कोण नब्बे अंश के कम होते हैं उसे हम किस नाम से जानते हैं, ये आपको बताना है। तो जो भी नब्बे अंश के कम कोण होते हैं साथियों उसे हम एक्टुएट कोण, एक्टुएट एंगल या तीव्र कोण के नाम से जानते हैं, या इसे न्यून कोण के नाम से भी जाना जाता है। इसमें साथियों पहले जो होता था आप सभी के पेपर में ड्राइंग बनाने के लिए आती थी, लेकिन अब क्या है ड्राइंग को न बनाने के लिए जो है आएगा सीबीटी है, तो इसमें आप ड्राइंग नहीं बना सकते। तो कुछ इस प्रकार से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जो कि आपको देखने में लग रहा है कि ये मैथ का पेपर है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगला क्वेश्चन है साथियों, नब्बे अंश से अधिक कोण को कहा जाता है। नब्बे अंश से अधिक कोण को किस कोण के नाम से जानते हैं, अधिक कोण के नाम से जानते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, जब दो आसन्न कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश के बराबर होता है तो कहलाता है। एक सौ अस्सी अंश के कोण को हम किस नाम से जानते हैं साथियों, तो उसे हम पूरक कोण के नाम से जानते हैं, जो कि कुछ इस प्रकार से होता है, एक सौ अस्सी अंश एकदम सीधा कोण होता है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं त्रिभुज में तीनों कोणों का योग कितना होता है? एक त्रिभुज होता है, ये त्रिभुज है साथियों, तो इसके तीनों कोणों को अगर हम जोड़ेंगे, तीन तीनों कोणों का योग कितना होता है? सदैव आपको पता है कि त्रिभुज के तीनों भुजाओं का कोण 180 अंश होता है। चतुर्भुज के पंचभुज, चतुर्भुज हो गए, आयत हो गए, उन सबका जो है 360 होता है। तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा 180 अंश। अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। एक त्रिभुज है जिसकी तीनों भुजाएं बराबर है, अगर तीनों भुजाएं जिसके बराबर होते हैं उसे हम किस नाम से जानते हैं साथियों? अगर जिस त्रिभुज के तीनों भुजाएं बराबर होते हैं उसे हम समबाहु त्रिभुज के नाम से जानते हैं, जिसके तीनों सभी भुजाएं बराबर हो। अगला क्वेश्चन है, समकोण त्रिभुज में समकोण के सम्मुख भुजा को कहते हैं। जो समकोण होता है कुछ इस प्रकार से समकोण आपका होता है साथियों, समकोण त्रिभुज। तो यहाँ के सम्मुख भुजा ये जो है किस नाम से जाना जाता है? ये आपका साथियों आधार हो गया, ये लंब हो गया, और ये किस नाम से जाना जाएगा? ये आपके कर्ण के नाम से जाना जाएगा। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस हो गया। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चौबीस पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस है साथियों, एक फिर उसके बाद डॉट डॉट में सम्मुख भुजाओं भुजाएं बराबर और समांतर होती है, सम्मुख कोण भी बराबर होते हैं। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा साथियों? समांतर चतुर्भुज। समांतर चतुर्भुज में क्या होता है साथियों, इसके सम्मुख की जो भुजाएं होंगी वो भी बराबर होगी और समांतर जो कोण होते हैं वो भी बराबर होते हैं। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। वृत्त पर केंद्र से किसी बिंदु तक की दूरी को कहा जाता है। बीच में डॉट डॉट से साथियों यहाँ पे ये बोला है कि वृत्त पर केंद्र से किसी बिंदु तक, ये किसी किन बिंदु तक की दूरी को हम किस नाम से जानते हैं ये बोला है। तो यहाँ से यहाँ तक का बोला है, तो इसे हम कि, किस नाम से जानेंगे? इसे हम त्रिज्या, रेडियस या स्मॉल are के नाम से जानते हैं। ऑप्शन बी हो जाएगा आपका राइट आंसर। अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, जब दो या दो से अधिक वृत्त खींचे गए जिनमें उभयनिष्ठ केंद्र हो तो वे कहलाते हैं, वो किस नाम से जाने जाते हैं? वो जो है साथियों आपके संकेंद्रित वृत्त के नाम से जाने जाते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, एक वृत्त के भीतर लेकिन विभिन्न केंद्रों वाले वृत्त कहलाते हैं। एक वृत्त के भीतर मतलब एक वृत्त के भीतर जो केंद्र के अंदर वृत्त हैं वो किस नाम से जाने जाते हैं, उसे हम विलक्षण वृत्त के नाम से जानते हैं। ये सारे क्वेश्चन जो है साथियों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपसे हर जगह पर जो पूछे जाएंगे और इस बार क्वेश्चन में भी आपके पूछे जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, परिधि या परिधि पर किन्हीं दो बिंदुओं के बीच वृत्त की एक भाग कहलाता है। परिधि या परिधि पर, ये आपकी परिधि हो गई, परिधि हो गई, परिधि या परिधि पर किन्हीं दो बिंदुओं के बीच, ये हो गया एक बिंदु, एक बिंदु ये हो गया, के बीच जो है एक भाग कहलाता है, वो किसे हम किस नाम से जानते हैं साथियों? ये जो आपका बना इसे हम आर्क के नाम से जानते हैं। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, एक समतल आकृति डॉट डैश दिया है, यहाँ पे भरना है। समतल आकृति है जो आमतौर पर पाँच या अधिक रेखाओं से घिरी होती है। कौन सी है साथियों? जो कि पाँच या पाँच से अधिक भुजाओं से घिरी होती है, उसे हम किस नाम से जानते हैं? उसे हम पॉलीगॉन के नाम से जानते हैं, जिन्हें बहुभुज के नाम से भी जानते हैं। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी पे बात करेंगे। एक बहुभुज के बहिष्कोणों का योग के बराबर होता है। एक बहुभुज जो होता है उसके सभी कोणों का जो वो होता है एंगल होता है, वो कितने के बराबर होता है? तो अभी हमने आप सभी को बताया कि त्रिभुज के ऊपर जितने भी होंगे उसका कितना होगा, तीन सौ साठ अंश का कोण होगा। आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है साथ में डॉट डॉट दिया है, आंतरिक कोणों कोण और संगत बाहरी कोण का योग कितना होता है? तो यहाँ पे जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एक सौ अस्सी अंश। आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन पे जो है बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है आठ भुजाएं वाले बहुभुज का नाम क्या है? जिसमें आठ भुजा होता है साथियों, कुछ इस प्रकार से उसका चित्र होता है। आपने आठ भुजाओं का पढ़ा होगा, कुछ इस प्रकार से होता है। तो आठ भुजाओं का जो होता है उसे हम किस नाम से जानते हैं? ऑक्टागन या अष्टकोण के नाम से जानते हैं। आगे चलते हैं साथियों, ये टोटल थर्टी टू क्वेश्चन हो गए। अगले वीडियो में हम बात करेंगे। तो प्लीज़ अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपके पास किसी भी चीज़ का नोट्स नहीं है तो आप हमें कमेंट बॉक्स करके आप व्हाट्सएप से मांग सकते हैं। प्लीज़ और कोई टॉपिक हो तो उस पर कमेंट करना। धन्यवाद।